हलो नमस्कार दोस्तों कैसो आप सभी तो आज आपको मैं दिखाने वाला हूँ चेतक गोडे की समाधी और वो नाला जहां से चेतक गोडे ने चलांग लगाई थी 22 फिट का जो नाला था वो जो चलांग लगाई थी वो नाला दिखाने वाला हूँ और चेतक की समाधी दिखा और आज आपको मैं वो सामाजी दिखाने वाला हूं और नाला दिखाने वाला हूं जहां से चेतक चलाग लगाई थी तीन टांगों से और अगर आप हमारे चेले पर नए हो तो चलो को सब्सक्राइब जरू करना दोस्तों और बेल आइकन को All प्रेस करना कि जैसे ही में वीड हमें कि रोक के पड़ सकते हो कि और यह है जे तक की समाधी है आपनद्रा सो है कुछ में यह लृतकी समाधी ह है कि अपल लिखा हुआ है और यह सामने जो आपको छेतरी दिख रही है यह यह चेतक की समाधी और चलिए अंदर चलते हैं और इस सिलाल एक पिक्क्या लिखा हुआ है आप वीडियो रोग के पढ़ सकते हैं यह गार्डन टैप बना हुआ है यहां पर कि चलिए समाधी की तरफ चलते हैं तो यह समाधी है चेतक की और यहां पर कुछ लगा हुआ था पहले अब हटा दिया गया है तो यहीं दफनाया गया था चेतक को अब देख लीजिए यहीं दफनाया गया था और आज भी चेतक की समाधी इसी जगह है किसी ने हटाई नहीं है छेतक साल हो चुके हैं आपने सुना होगा चेतक गोड़े के बारे पर काफी तारिफे सुनी होंगी तो यह उसी चेतक गोड़े की आज आपको मैं समाधी दिखा रहा हूं देख लीजिए महाराना प्रिताप ने यहीं दफना दिया था चेतक गोड़े को और इसका पूरा राउंड खाटते हैं इसमें कुछ लगा हुआ है मूर्ती देखते हैं क्या है यहीं इसी जगे दफनाया था चेतक गोड़े को और आज मैं वहीं खड़ा हूं और इसके बारे में किताबों में काफी सुना है काफी पड़ा है तो आज मैं उसी जगे हूं यहीं दोस्तों चेतक की समाधी देख लिए चार तरफ से छूले नब छूल लेते हैं चेतक की समाधी को बहुत सूर्वीर गोड़ाता चेतक और यह मंदिर भी उसी टेम का है संकरववान का मंदिर है यह इसको भी 500-600 साल हो चुके हैं मंदिर को बने हुए और यह गार्ण बना दिया गया है यहां पर अच्छलीए चलते हैं अब उस जगह जहां पर चेतक ने एक पैर कटन जाने के बाद भी चलंग लगा जी थी बाइस स्विट ना लेकिए चलो ठीक है चलते हैं और आप यह प्यार्याट आप दो टेक्लिन चलते हैं पर अज़् तो गाइस मैं आज को तो गाइस मैं आज आपको नाला देखाने वाला हूँ जहां से वारान प्रताप के गोड़े चेतक ने छलंग लगाईती और बीस फिटका नाला था छोड लंबाई में तो यह है वो सामने देखो वह आपको पानी से देख रहा है ना यहां से और वहां तक छलंग लगाईती और फिर उधरी दम तोड़ दिया था चेतक गोड़े ना आप देख लिजी काफी पुराना टैम हो गया है काफी समय की बात है बहुत कुछ डपलब हो चुका है यहां पहले एक पहाड़ सा था और यह एक दिवाल बन गई है वह सकता है पहले की हो नीचे और आप पहाड़ देख रहा है यहीं घई से चेतक ने छलांग लगाई होगी और वो नाला आप देख सकते हो काफी दूर का डिश्चाइंज है और यह पहाड़ आप देखो जंगल का इलाका है तो यहीं से चलांग लगाई थी चेतक गोड़े ने अब यह नहीं पता कि एदर से लगाई थी यह एदर से लगाई थी पर नाला वो वही है मैंने अब यहां पर गाउंगालों से पूछा आप देखे लिए जंगल का इलाका है तो यहीं वो जग है तो दोस्तो आपको आज का मारा वीडियो कैसा लगा मैंने आपको चेतक की समाधी दिखाई और चेतक ने जो नाला पार किया था 22 फिटका वो भी दिखाया और आप बहुत पहनत लगी दोस्तों इस वीडियो को बनाने में और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना दोस्तों और बेल आइकन को आल पर प्रेस करना कि जैसे ही में वीडियो डालो तरन्त आपको नोटिपिकेशन मिलती रहे तो चलिए फिर मिलते हैं कोई नई और इंटरस्टिंग वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जय हिन जय वारत